Hi everyone, welcome back to my channel. तो फ्रेंड्स, क्या कभी आपने इस तरह से प्याज को न्यूज़पेपर में लपेट के रखा है? इस तरह के न्यू न्यू tips लेकर आई हूँ। वीडियो ज़रा सी भी अच्छी लगी तो एक लाइक कर देना, न्यू है तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना, क्योंकि मैं आपके लिए इसी तरह के न्यू न्यू tips लेकर आती रहती हूँ। तो फ्रेंड्स, देर न करते हुए करते हैं वीडियो को स्टार्ट। पहला जो मेरा टिप होने वाला है कि जो नींबू के छिलके होते हैं उन्हें हम बेकार समझकर फेंक देते हैं। तो नींबू के छिलके को बेकार समझकर बिल्कुल भी मत फेंकिए, क्योंकि नींबू के छिलके होते हैं हमारे घर में काफ़ी काम आने वाले होते हैं। तो कभी-कभी क्या होता है, हम किचन में खाना बनाते हैं, रोटी बनाते हैं, बर्तन वगैरह वॉश करते हैं, घर की क्लीनिंग वगैरह करते हैं, इससे हमारे नाखूनों में काफ़ी ज़्यादा जर्म्स चले जाते हैं। हम वैसे तो हाथ को लगातार ही वॉश करते रहते हैं, लेकिन नाखूनों के अंदर जर्म चले जाते हैं। तो नींबू है, नींबू लगाने से सारे जर्म से नाखूनों के साफ़ हो जाएंगे। और नाखूनों में कभी कभी क्या होता है, पीलापन भी आ जाता है। तो नींबू से इस तरह से पाँच मिनट तक रब करेंगे तो आपके नाखून है एकदम से क्लीन हो जाएंगे। नींबू जो होता है काफ़ी अच्छा क्लीनिंग का काम करता है। तो नींबू के छिलके जो होते हैं इस तरह से आप रब करके तो उसके बाद नींबू को छिलके को फेंक सकते हैं। तो फ्रेंड्स, कभी-कभी जिनके घर में क्या होता है नॉनवेज वगैरह बनते हैं, तो नॉनवेज क्या होता है वॉश करते हैं हाथों से, हाथों में क्या होता है नॉनवेज की भी स्मेल रह जाती है। तो जिन घरों में नॉनवेज वगैरह वॉश करते हैं तो वो भी इस तरह से अपने नाखून को, हाथ को नींबू से, नींबू के छिलकों से क्लीन कर सकते हैं। काफ़ी बढ़िया टिप है ये, क्योंकि नॉनवेज जो होते हैं उसकी सेप स्मेल भी जो होती है हाथों में बनी रहती है। नींबू के छिलकों से रब करने से इनकी स्मेल जो होती है वो सारी दूर हो जाएगी। तो इस तरह से आप नींबू के छिलकों को फेंकिएगा नहीं, अपने नाखून वगैरह को क्लीन कर सकते हैं। तो बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट टिप की तरफ। नेक्स्ट जो मेरा टिप होने वाला है कि हमारे घर में इस तरह की जो मेडिसिन पड़ी रहती है, एक्सपायर हो जाती है, आपको ले लेनी है इस तरह से मेडिसिन जो एक्सपायर हो जाए। तो एक्सपायर मेडिसिन भी यूज़ कर सकते हैं, या फिर आप जो आपके घर में कोई भी जो दवाइयाँ पड़ी हों जो यूज़ में नहीं आती हो वो भी आप यूज़ कर सकते थे। मैंने दो से तीन गोलियाँ ले ली है और इस तरह से इसको बारीक पीस लेंगे। दो तीन गोलियों को बारीक जो है मैंने इस तरह से क्रश कर लिया है। इसके बाद हम इसमें डाल देंगे कोलगेट। तो कोलगेट आप कोई से भी यूज़ में ले सकते हैं, जो आप अपने घर में यूज़ में लेते हैं वही कोलगेट आपको लेनी है। पानी डालकर इसे अच्छी तरह से हमें मिक्स कर देना है। तो फ्रेंड्स, ये आपका काफ़ी अच्छा सॉल्यूशन बनकर रेडी हो गया है। और इस सॉल्यूशन को हमें किचन सिंक होता है वहाँ, या फिर जो होता है वॉश बेसिन सिंक, वहाँ पर यूज़ करना है। तो वॉश बेसिन में क्या होता है, हम हार्पिक वगैरह का यूज़ करते हैं, काफ़ी गंदगी वगैरह जमा हो जाती है वॉश बेसिन में। मार्केट से हम हार्पिक वगैरह लेकर आते हैं। तो आप इस तरह से जो कोलगेट और जो बेकार जो दवाई होती है, एक्सपायर्ड दवाई, उसका भी यूज़ में ले सकते हैं। तो अच्छी तरह से इसे मिक्स करना है, क्योंकि कोलगेट को मिक्स करने में सिर्फ पाँच मिनट लग जाते हैं। इससे क्या होगा कि अब कोलगेट होती है काफ़ी अच्छा क्लीनिंग का भी काम करती है। तो थोड़ा सा वॉश बेसिन के अंदर आपको इस तरह से सारा फैला कर लगा देना है थोड़ा सा, बाकी हमें छोड़ देना है, हम आगे यूज़ करेंगे। तो आपके वॉश बेसिन में क्या होता है कि कभी-कभी हमारे वॉश बेसिन में रात के टाइम बरसात के मौसम में कीड़े मकोड़े वगैरह जो आ जाते हैं वो भी नहीं आएंगे और जो इसकी जो पाइप होती है इसमें जर्म्स इकट्ठे हो जाते हैं, क्योंकि हम इसमें ब्रश वगैरह भी करते हैं और वैसे भी इसमें सारा दिन खाना वाना खाने के बाद हाथ वगैरह वॉश करते हैं तो उसकी गंदगी जो होती है पाइप में भी फंस जाती है। तो एक्सपायरी दवाई से ये होगा कि इसके अंदर जो पाइप में जितने भी जर्म्स वगैरह होंगे, कीड़े मकोड़े होंगे, सारे दूर हो जाएंगे। इस तरह से आपको इस सॉल्यूशन के दो फ़ायदे होने वाले हैं। एक तो जो वॉश बेसिन है आपका एकदम से क्लीन हो जाएगा, साफ़ हो जाएगा और चमक उठेगा। और इसके बाद जो इस पाइप के अंदर जितने भी कीड़े मकोड़े होते हैं और इस वॉश बेसिन में क्या होता है, जो कॉकरोच होते हैं वो भी अंडे देते देते हैं, जिसकी इनकी तादाद काफ़ी बढ़ जाती है। तो इस सॉल्यूशन से क्या होगा, जो इस पाइप में जितने भी कीड़े मकोड़े कॉकरोच वगैरह होंगे सारे मर जाएंगे। तो इसके बाद पानी से आपको अच्छी तरह से वॉश कर लेना है और जो हमने थोड़ा सा सॉल्यूशन बचा के रखा है लास्ट में हमें इसके ऊपर डाल देना है। पाइप जो है इसके अंदर इस तरह से हमें डाल देना है। तो जितने भी इसके अंदर गंदगी जर्म्स वगैरह होंगे सारी ख़त्म हो जाएगी। और इस तरह से आप अपने पाइप में जितने भी जर्म्स है इस तरह से साफ़ कर सकते हैं। इसमें और कोई भी चीज़ आपको साफ़ करने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो फ्रेंड्स आई होप आपको ये टिप पसंद आया होगा। तो नेक्स्ट वाला जो मेरा टिप है, हमारे पास इस तरह से काफ़ी सारे बिंदियों के पत्ते होते हैं, खाली होते हैं, तो जिन्हें हम बेकार समझकर फेंक देते हैं। तो मैंने एक ले लिया है बिंदी का, इस तरह से खाली जो पाउच ले लिया है बिंदी का, और एक साइड हमें लगा देनी है सेलो टेप। तो फ्रेंड्स एक साइड जो है नीचे की साइड इस तरह से मैंने सेलो टेप लगा दी है और साइड में से ये बिल्कुल पैक है। तो अब ऊपर से जो इसका जो साइड है खुला हुआ है हमें वही यूज़ करना है। तो फ्रेंड एक बिंदी के पत्ते में आप काफ़ी सारे अपने घर के जो पैन कार्ड, आई कार्ड वगैरह या फिर और भी कोई भी छोटे-छोटे कार्ड वगैरह होते हैं वो इसके अंदर रखकर आप ऑर्गेनाइज़ कर सकते हैं। क्योंकि जो ये छोटी-छोटी चीज़ें होती हैं पैन कार्ड, आई कार्ड वगैरह, और जो हमें जो मार्केट में जब हम शॉपिंग वगैरह कर, करने जाते हैं तो क्या होता है, तो कोई कपड़े वाले या फिर शॉपिंग वगैरह वाले भी हमें कार्ड वगैरह अपना देते हैं, हम इधर उधर रख के कई बार भूल जाते हैं। तो बाद में हमें क्या होता है, ज़रूरत पड़ती है तो हम ढूंढते ही रहते हैं। तो इस तरह से काफ़ी सारे जो कार्ड होते हैं इसके अंदर डाल सकते हैं। और एटीएम कार्ड वगैरह जो भी हो आपके पास, कम से कम इसमें पाउच में छः से सात कार्ड है आराम से आ सकते हैं। तो फ्रेंड्स देखिए बिंदी के पत्ते का भी यूज़ हो जाएगा और आपके जितने भी कार्ड्स हैं सारे एक ही जगह पर ऑर्गेनाइज़ हो जाएंगे। और ये दिखने में भी काफ़ी अच्छा लग रहा है। आप इसे अलमीरा के किसी भी अंदर रख देंगे और सारे पैन कार्ड वगैरह जो भी हैं, एटीएम कार्ड वगैरह है, सभी एक ही जगह में रखे हुए हमें मिल जाएंगे। तो नेक्स्ट वाला टिप है कि जब भी हम इस तरह से प्याज है काफ़ी सारे लेकर आ जाते हैं थैली के अंदर, तो हम इसको छोटी सी बास्केट के अंदर रख देते हैं। धीरे धीरे क्या होता है, ये गलने स्टार्ट हो जाते हैं, क्योंकि बरसात के और गर्मी के सीज़न में तो अक्सर ये प्रॉब्लम आती है, हम ज़्यादा प्याज लेकर आ ही नहीं सकते हैं, ख़राब हो जाते हैं। तो इसके लिए आपको ले लेनी है इस तरह से खुली हुई बास्केट। उसके बाद हमें डाल देना है इसके अंदर एक न्यूज़पेपर। तो बास्केट है इस तरह से आपकी खुली ही होनी चाहिए, पूरी पैक नहीं होनी चाहिए। जिस तरह से इस तरह से जो बास्केट है इसमें काफ़ी सारे इस तरह से होल बने हुए हैं और इसके ऊपर हमने डाल दिया है न्यूज़पेपर। तो न्यूज़पेपर डालने के बाद हमने इसके अंदर डाल दी है प्याज, क्योंकि एक भी प्याज अगर गलने लग जाता है तो धीरे धीरे क्या होता है, सारे प्याज गलने लग जाते हैं। तो न्यूज़पेपर डालने से ये फ़ायदा होगा कि जो इस प्याज है बिल्कुल भी नहीं गलेगा, जो जितनी भी इसमें नमी होगी सारी जो न्यूज़पेपर है अपने ऊपर सोख लेगा। तो इसके ऊपर मैंने छोटे छोटे न्यूज़पेपर के टुकड़े हैं इस तरह से डाल दिए हैं। तो अब आप पाँच किलो या फिर हो दस किलो जितने भी प्याज हों आप इस तरह से न्यूज़पेपर है इस तरह से न्यूज़पेपर के ऊपर रखकर और छोटे छोटे न्यूज़पेपर को आपको इसके अंदर रख देना है और एक भी प्याज नहीं गलेगा, क्योंकि एक भी प्याज गलने से सारे प्याज गलने की ज़्यादा डर रहता है। तो फ्रेंड्स, इस तरह से प्याज को आपको गर्मी के सीज़न में और बरसात के सीज़न में बचा कर रखना है। अगर गले हुए प्याज होते हैं तो हम उन्हें यूज़ नहीं करते हैं, फेंक ही देते हैं। तो आप इस तरह से अगर ज़्यादा प्याज लेकर आ जाते हैं तो ये टिप ज़रूर ट्राई करें। तो आई होप आपको ये टिप काफ़ी पसंद आया होगा। नेक्स्ट वाला टिप है, जब भी हम भिंडी की सब्ज़ी बनाते हैं तो क्या होता है, भिंडी में काफ़ी सारी लेस होती है जो हम भिंडी बनाते हैं तो भिंडी लेस वाली बिल्कुल भी पसंद नहीं आती है। तो इसलिए हम जब भी भिंडी बनाएं तो इसमें नमक, मिर्च, हल्दी पाउडर और इसमें हम धनिया पाउडर और जो इसमें हम डालते हैं अमचूर पाउडर सभी डालते हैं, सारे मसाले डालते हैं, गरम मसाला भी डालते हैं। तो फ्रेंड्स, इसके बाद आपको एक चीज़ और ऐड करनी है जिससे इस भिंडी में बिल्कुल भी जो लेस आ जाती है बिल्कुल भी नहीं आएगी। तो एक स्पून आप इसमें डाल दें बेसन। तो जब भी भिंडी बनाएं एक स्पून बेसन डालने से ये फ़ायदा होगा कि भिंडी है एकदम से कुरकुरी बनेगी और इसमें बिल्कुल भी जो इसमें चिपचिपापन आ जाता है भिंडी में वो भी नहीं आएगा। तो इसमें अच्छी तरह से इस बेसन को हमें एक स्पून बेसन को हमें इस तरह से मिक्स कर देना है। इसके बाद हमें इस भिंडी को ढककर पाँच से दस मिनट तक पका लेना है। तो फ्रेंड्स, बेसन डालने से भिंडी बहुत ज़्यादा कुरकुरी बन जाती है और बिल्कुल भी चिपचिपी या फिर लेस वाली नहीं बनती है। तो फ्रेंड्स, ये थे मेरे कुछ ऐसे tips जो आपको पसंद आए होंगे। सबसे ज़्यादा आपको मेरा कौन सा टिप पसंद आया, कौन सा टिप पहले पता था, मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना। मैं मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टिप के साथ। तब तक के लिए bye and thanks for watching.